कोरियाई प्रायद्वीप पर बढ़ते तनाव को कम करने के लिए अमेरिकी राश्रुपती ट्रम्प और चीनी राश्रुपती शी जिन पिंग के बीच मुलाकात हो सकती है वाइट हाउस ने जानकारी दी है कि अमेरिकी राश्रुपती डॉनल्ड ट्रॉम और चीन के राश्रुपती शी जिन पिंग के बीच बैठक की योजना बनाई जा रही है वाइट हाउस के प्रवक्ता शीन स्पाइसर ने डेली प्रेस ब्रीफिंग में कहा ट्रम्प और शी के बीच बैठक की तैयारी चल रही है जिसकी तारीक अभी निर्थारित होना बाकी है हम इसकी पुष्टी करने के लिए तैयार नहीं है और हमें ज्यादा विवरन जुटाने होंगे इस बैठक का मकसद उत्तर कोरिया को लेकर तनाव कम करना और दक्षिन कोरिया में हाल ही में सैन्ने उपकर्णों की तैनाती पर बात करना है अमेरीकी राश्टपती और चीनी नेतरित्व के बीच बैठक में आपसी चिंता के अनेकों मुद्व पर चर्चा की जाएगी विदेश मंत्री रैक्स टिलर्सन इस सब्ता जपान, कोरिया और चीन जैसे तीन देशों की यात्रा पर जा रहे हैं वही रक्षा मंत्राले के कारिवाहक प्रवक्ता मार्क टोनर ने कहा कि चीन के साथ वारता में उत्तर कोरिया एहम मुद्दा होगा वह और तलब है की हाल ही में उत्तर कोरिया ने चार मिसाइल दागी थी जो साथ कोरिया के समुद्र शेत्र में गिरा था इस मिसाइल परिक्षण के बाद अमेरिका ने थाड मिसाइल की तैनाती की थी जिसके बाद से काफी तनाव का माहौल है NMF News के रिपोर्ट